हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में अपन स्टारबक्स का क्लोन देखेंगे, इसको कैसे बनाते हैं using React JS and Tailwind CSS. If आपको tailwind css नहीं पता है और आप बिगनर हो तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, because मैं आपको इजी वे में सिखाऊंगा इसको कैसे यूज करते हैं एंड आप ये वीडियो के बाद tailwind css खुद से यूज करने लग जाएंगे। सो ये वेबसाइट अपन क्लोन करेंगे स्टारबक्स की। जो आप देख रहे हैं वो स्टारबक्स की वेबसाइट है और ये मेरे लोकल पे चल रही है, ना कि स्टारबक्स की वेबसाइट है। तो मैं आपको स्टारबक्स की वेबसाइट दिखाता हूँ अभी। तो ये स्टारबक्स की वेबसाइट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे U R L Starbucks dot in and ये अपना लोकल होस्ट पे चल रहा है। तो आपको सिमिलरली दिख रहा होगा, सब फीचर्स इसमें ऐड किए हैं अपन ने, जैसे कि ये हो गया नेव बार, इसके अंदर सर्च बॉक्स है, प्रोफाइल का आइकन है, इसमें भी सेम है, मीन्स डिट्टो डिट्टो अपन ये वेबसाइट बनाएंगे, क्लोन करेंगे इसका, वो भी अपना लेटेस्ट टेक स्टैक होगा, React JS and Tailwind CSS. तो मैं अपने लोकल पे आपको दिखाता हूँ ये कैसे चल रहा है। यहाँ पे हैंड क्राफ्टेड क्यूरेशन है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कार्ड है। जब मैं इसको होवर करता हूँ तो इस पे ग्रीन कलर का बॉर्डर आ जाता है, होवर करते ही ये ऐसा होता है। तो ये इफेक्ट भी मैं आपको सिखाऊंगा, ये काफ़ी ईजी है with help of Tailwind CSS। फिर यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे अपन देख सकते हैं ये कार्ड UI है पूरा, एंड इसको मैं जैसे आगे करूँगा तो ये दूसरी UI आ जाएगी, मीन्स दूसरे कार्ड्स आ जाएंगे। सेम वे यहाँ पे भी है, जब मैं इसको पीछे करूँगा तो ये पीछे हो जाएगा, जब ये फर्स्ट होगा तो आगे नहीं जा पाएंगे, जब मैं इसको लास्ट तक लेके जाऊँगा तो अपन लास्ट में क्लिक नहीं कर पाएंगे। तो ये UI भी अपन इम्प्लीमेंट करेंगे। एंड ये देखो आप देख सकते हैं लेटेस्ट ऑफर्स कार्ड UI है, एंड ये जब मैं इस पे इमेज पे होवर कर रहा हूँ तो ये ऐसा कुछ हो रहा है, है ना इंटरेस्टिंग। ये सब अपन आज के वीडियो में कवर करेंगे। लास्ट में अपन ये हेडर बनाएंगे। एंड एक और बात, ये वेबसाइट रिस्पॉन्सिव होगी, जैसे कि जब मैं ये वेबसाइट को छोटा करूँगा तो आप देख सकते हैं ये कैसे चेंज हो रहा है नेव बार। और छोटा करूँगा मैं इसको, आप देख सकते हैं यहाँ पे अपन को तीन ग्रिड दिख रही थी, मीन्स तीन कार्ड्स दिख रहे थे अपन को यहाँ पे, अभी दो कार्ड दिख रहे हैं। यहाँ पे अपन देख सकते हैं अपन को तीन कार्ड दिख रहे थे एक रो में, बट यहाँ पे एक एक कॉलम में हो गए सब। यहाँ पे भी देख सकते हैं अपन। तो ये पूरी रिस्पॉन्सिव वेबसाइट है, आप देख सकते हो। यहाँ पे देखिए पहले दो कार्ड थे, यहाँ पे एक हो गए। जब स्क्रीन की साइज़ और छोटी हुई तो यहाँ पे एक ही रो में थे, तो ये दूसरी रो में चले गए एंड ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो यही अपन पूरा रेप्लिकेट करेंगे आज के वीडियो में। तो अभी चलो इनकी रिस्पॉन्सिवनेस देखते हैं स्टारबक्स की वेबसाइट की। सो यहाँ पे अपन देख सकते हैं इनका कार्ड UI पूरा बिगड़ गया है, पिंक कलर का, मीन्स ये बैनर पूरा बिगड़ गया है। यहाँ पे अपन ये UI में एरो बटन नहीं है आगे पीछे करने का, मीन्स अपन आगे पीछे नहीं देख सकते हैं।
बाद में ये आइकन प्रोफाइल का ये भी बिगड़ गया है, सी एस एस में नीचे आ गया है, अपने केस में ये साइड में है। तो ये पूरी वेबसाइट अपन आज बनाएंगे। तो चलो मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, अभी अपन ये प्रोजेक्ट को सेटअप करते हैं एंड स्टार्ट करते हैं स्टारबक्स का क्लोन।